दोस्तों Vle Society में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज वीडियो में बात करेंगे pm kisan ekyc through csc के बारे में। दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता है csc के माध्यम से pm kisan ekyc का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, लेकिन अभी तक काफ़ी वीएलई भाइयों को दिक्कत आ रही थी। इसके भीतर पूरा का पूरा प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पा रहा था, कभी ओटीपी तक जाता था, कभी फिंगर तक जाता था और कैप्चर होने के बाद एरर हो जाता था, ठीक है। लेकिन आज इस वीडियो में मैं पूरा प्रोसेस आपको लाइव करके दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से आप पीएम किसान के भीतर किसानों का ekyc कर सकते हैं और csc के माध्यम से उसका जो pm kisan kyc के भीतर करेंगे तो उसका पेमेंट प्रोसेस और उसका जो रसीद Download होगा उसके बारे में भी बताऊंगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको इस प्रॉब्लम से सोल्यूशन मिल पाएगा और आप पूरी तरीके से pm kisan ekyc कर पाओगे, ठीक है। तो बिना देर किए हुए हमेशा की तरह अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर दबाइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करने के साथ बाकी दोस्तों को पहुँचाना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं कि कैसे आपको pm kisan ekyc करना है csc पोर्टल के माध्यम से। पीएम किसान पोर्टल के माध्यम से यानी कि csc के माध्यम से pm kisan kyc करने के लिए आपको आना है csc वाले लॉगिन पे और फिर बायोमेट्रिक आधार ऑथेंटिकेशन पे जो ऑप्शन दिया रहेगा csc लॉगिन पे उस पर क्लिक कर लेना है। और वहाँ पे जाने के बाद अब जिस किसान का आपको पीएम किसान के भीतर ekyc करना है उसका आधार नंबर डाल देना है, ठीक है। तो और यहाँ पे आधार नंबर डालने के बाद आपको जो सर्च का ऑप्शन दिया रहेगा सिंपली से इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपके सामने देखो इंटर मोबाइल नंबर का ऑप्शन आएगा, तो कोई ज़रूरी नहीं जो उस आधार नंबर के साथ में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है किसान का वही आप डालो, कोई भी मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल सकते हो। वो नंबर डालने के बाद यहाँ पे देखो मोबाइल ओटीपी का ऑप्शन आएगा, तो जो नंबर आपने डाला है यहाँ पे उस पर एक वन टाइम पासवर्ड आएगा, वो वन टाइम पासवर्ड चार अंकों वाला यहाँ पे डाल देना है। आए वन टाइम पासवर्ड को डाल देने के बाद अब आपको यहाँ पे देखो सबमिट ओटीपी का एक ऑप्शन दिया रहेगा, तो सिंपली से आपको सबमिट ओटीपी पे क्लिक कर देना है, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, कैप्चर बायोमेट्रिक फॉर ekyc पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो भी किसान है उसका फिंगरप्रिंट आसानी से आपको लगवा लेना है, ठीक है। अगर फिंगरप्रिंट मैच नहीं करेगा तो आपको एरर आएगा, अदरवाइज़ यहाँ पे जैसे ही आप सबमिट करोगे तो आपके सामने KYC सक्सेसफुल का मैसेज आ जाएगा। अगर एक बार एरर आता है तो फिंगरप्रिंट साफ करवा के आपको दोबारा से रखवानी है, ठीक है। ज़्यादातर केसेस में फिंगरप्रिंट मिसमैच होने के कारण ही वो रेड वाला जो एरर आता है वो आपको आता है, ठीक है। तो अभी जैसे कि मैंने यहाँ पे KYC कैप्चर कर लिया है, अब यहाँ पे जैसे आपको मैं सबमिट करूँगा तो यहाँ पे देखो सबमिट करते ही आपके सामने जो हमारा pm kisan ekyc है वो सक्सेसफुल लिख के आ गया है, ठीक है। लेकिन अभी ये pm kisan ekyc पूरी तरीके से सक्सेसफुल नहीं हुआ है। अब देखो नीचे लिखा हुआ है मेक पेमेंट का ऑप्शन, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली से आपको मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है और जैसे ही यहाँ पे मेक पेमेंट पे आप क्लिक करोगे तो आपको लेके जाएगा csc वाले वैलेट पे और वहाँ से आपको अपने csc पोर्टल के माध्यम से इसमें पेमेंट कटवाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच रुपये चौंतीस पैसे का आपको जब csc वैलेट और id पासवर्ड डाल के आप पेमेंट करोगे तो आपके सामने अगेन से इसकी एक पेमेंट रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल रिसिप्ट दिखाई पड़ेगी, ठीक है। तो ये रसीद का आप Print आउट भी कस्टमर को दे सकते हो कि आपने csc के माध्यम से उसका जो pm kisan ekyc है हंड्रेड परसेंट पूरा कर दिए है और इसके लिए आप किसान को पंद्रह रुपये चार्ज कर सकते हो, ठीक है। वो भी इस रसीद पे लिखा रहेगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है। आशा करता हूँ आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। कुछ भी कंफ्यूजन हो तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। प्ले स्टोर से Vle society mobile app के माध्यम से भी हमसे बातचीत कर सकते हैं। और आशा करता हूँ आपको वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इस जानकारी को अपने सारे csc VLE दोस्तों के साथ ज़रूर पहुँचाइएगा ताकि सभी को इसके बारे में पता चल सके। और अभी ये सर्विस केवल और केवल csc पोर्टल के माध्यम से ही चालू है pm kisan ekyc की। तो आप जितने भी csc VLE भाई हैं इसमें ज़रूर से काम करें। और अगर आपको pm kisan ekyc करते समय कोई एरर आ रहा है तो आप किसी और टाइम में कोशिश करें या स्टारटेक मार्फो डिवाइस जो है, स्टारटेक फिंगरप्रिंट डिवाइस, उसके माध्यम से ही कोशिश करें, क्योंकि और डिवाइसेस अभी इस पर काम नहीं कर रही, ठीक है। तो मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।